हेलो दोस्तों दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं इंडिया के नए Vice President के बारे में और इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार Vice President को कैसे अपॉइंट किया जाता है और Vice President को कौन अपॉइंट करता है। दोस्तों वीडियो का एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों यहाँ पर ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो जो आपको सब्सक्राइब के साथ ब्लू आइकन का ज्वाइन बटन मिल रहा होगा उस पर आप क्लिक करें और उसके बाद आपको ये पीडीएफ अवेलेबल कर दी जाएगी। दोस्तों स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों इंडिया के नए Vice President बनाए गए जगदीप धनखड़, जो कि इंडिया के फोर्टीन्थ Vice President बने और इनको Vice President के तौर पर ओथ दिलाई इंडिया की President द्रौपदी मुर्मू ने। ये आप पिक्चर में देख रहे हैं इंडिया के फोर्टीन्थ Vice President जगदीप धनखड़ की फ़ोटो। दोस्तों इससे पहले इंडिया के Vice President थे एम वेंकैया नायडू और जगदीप धनखड़ को इंडिया का Vice President इलेक्ट किया गया था सिक्स्थ अगस्त 2022 को। इसके अपोजिशन में जो कैंडिडेट थे Vice President के, उनका नाम था मार्गरेट एल्वा। अगर हम वोटिंग की बात करें तो जगदीप धनखड़ ने 528 वोट्स लिए और एल्वा ने 182 वोट्स लिए। दोस्तों जगदीप धनखड़ का जन्म हुआ था 18 मई 1951 को किथाना विलेज झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में इनका जन्म हुआ था। और इसके अलावा दोस्तों याद रखें जगदीप धनखड़ को अपॉइंट किया गया था governor of West Bengal in July 2019। इसके अलावा ये राजस्थान हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में लॉ की प्रैक्टिस भी कर चुके हैं, यानी ये वकील भी रह चुके हैं। आज यानी 11 अगस्त 2022 को इन्होंने fourteenth vice president of India के तौर पर शपथ ली। अब हम देखेंगे कि Vice President होने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशंस होनी ज़रूरी है। तो according to article 66 of Indian constitution, सबसे पहली जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए एक पर्सन की Vice President ऑफ इंडिया होने के लिए, तो सबसे पहले है ए सिटीज़न ऑफ इंडिया, यानी उस शहरी को इंडिया का शहरी होना ज़रूरी है। यानी कोई भी इंसान जो Vice President बनना चाहता है इंडिया का, तो वो सबसे पहले इंडिया का सिटीज़न होना चाहिए। उसके बाद दूसरी कंडीशन ये रखी गई है कि उसकी एज जो है वो 35 इयर्स होनी ज़रूरी है। तीसरा कंडीशन जो रख, रखी गई है वो है qualified for elections as the member of council of states.
यानी जो काउंसिल ऑफ स्टेट्स का मेंबर होने के लिए क्वालिफिकेशंस हैं वो सारी क्वालिफिकेशंस इसमें होनी चाहिए। और तीसरी एक कंडीशन ये भी है कि वो कोई भी तरह का ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड नहीं आ, कर रहा हो तो ही वो Vice President के इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है। यानी अगर वो कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड करता है तो वो Vice President का इलेक्शन नहीं लड़ सकता। अब हम देखेंगे कि Vice President को कौन इलेक्ट करता है। तो दोस्तों आपको याद रखना होगा, Vice President ऑफ इंडिया को इलेक्ट करता है इलेक्टोरल कॉलेज, जो कि कंसिस्ट होता है house of both houses of parliament, यानी राज्यसभा और लोकसभा के जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं और जो कि फिर एक इलेक्टोरल कॉलेज बनाते हैं। फिर यही इलेक्टोरल कॉलेज जो है Vice President को इलेक्ट करता है वोटिंग के ज़रिए। वोटिंग जो होती है इसमें सिंगल ट्रांसफर्ड वोट होता है और वोटिंग सीक्रेट बैलेट के ज़रिए से होती है। इसके अलावा जो Vice President होता है वो ऑफिस को होल्ड कर सकता है पाँच सालों के लिए, और ये डेट यानी पाँच सालों की जो डेट है ये स्टार्ट होती है जब वो अपने ऑफिस को एज्यूम करता है, अपने ऑफिस की चार्ज संभालता है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो नए Vice President ऑफ इंडिया के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।